तो आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel market Yaatra में। दोस्तों इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं निफ्टी बैंक निफ्टी कल तीन फरवरी यानी कि शुक्रवार को किस साइड मोमेंटम कर सकते हैं, कौन से लेवल पर हम प्रॉफिटेबल ट्रेड ले सकते हैं, उसके पीछे का लॉजिक क्या है, टारगेट इंटरेस्ट स्टॉप लॉस सब कुछ हम डिस्कस करने वाले हैं। तो दोस्तों वीडियो को एंड तक देखना, हम ऑप्शन चैन की एनालिसिस भी करेंगे ताकि हमको निफ्टी बैंक निफ्टी के क्रूशियल लेवल पता लग जाए। चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। निफ्टी का मैंने चार्ट ओपन किया है। हिट the like button दोस्तों, कमेंट करके जरूर बताना कि मैंने आपको कल क्लियरली बोल रखा था कि मार्केट एक्सपायरी वाले दिन एक साइडवेज रह सकती है, और अगर आप देखोगे तो मार्केट गैप बड़ा गैप डाउन ओपन हुई, लेकिन सारा दिन एक जोन के अंदर घूमती रही। और यही दोस्तों मैंने डिस्कस किया था, जिसको याद है दोस्तों कमेंट करके जरूर बताना। हम आज बिल्कुल साइडवेज मार्केट प्लान कर रहे थे। मैंने आज दोस्तों ऑप्शन सेलिंग किया, अच्छा खासा प्रॉफिट हुआ। बल्कि मैंने भी आपको निफ्टी में बिल्कुल यहाँ जब हमारे देखिए बिल्कुल हमारे जोन में से जब निकल के भागी निफ्टी, मैंने यहाँ से आने के बाद आपको पेपर ट्रेड करने के लिए एक स्टडी दिया था निफ्टी में। बैंक निफ्टी में तो दोस्तों स्टडी बना ही नहीं, मैं निफ्टी में दिया था मैंने पचास रुपए के आसपास पेपर ट्रेड करने के लिए कॉल साइड, और हमको एक सौ छह का उसमें टारगेट मिला, यानी कि फंड हमारा टू एक्स हो गया, डबल फंड हो गया हमारा ऐसी मार्केट में भी। कुछ लोगों के मैसेज आए सर कुछ अपडेट, आप खुद सोचिए दोस्तों बंदा क्या अपडेट देगा ऐसी मार्केट में। मतलब हर एक कैंडल आपको ट्रेड करने के लिए भले ही बुला रही हो, लेकिन ट्रेड बनती ही नहीं है तो क्या जबरदस्ती थोड़ी जो प्रॉफिट लिया उसको घर लेके जाना चाहिए। ओवर ट्रेडिंग करोगे तो हमेशा लॉस होता है। सुबह के व्यू में भी दोस्तों मैंने TELEGRAM पे क्लियरली बोल रखा था मार्केट गैप डाउन ओपन हो रही है, डेटा अभी तक फ्लैट बना हुआ है, न्यूज न्यूज बेस्ड मार्केट है, सेटल ना हो तब तक ट्रेड ना करें। नीचे सपोर्ट पर कोई बुलिश कैंडल बनी तो रिकवरी आ सकती है, इसलिए एकदम से मार्केट में ना कूदे। मुझे लगता है दोपहर दोपहर बाद या उसके आसपास उसके बाद ही मोमेंटम आ सकता है। और फिर मैंने आपको एक स्टडी दिया था TELEGRAM पे, आ, वो भी मैं आपके सामने डिस्कस करूंगा। चलिए एनालिसिस कर लेते हैं दोस्तों कल का कैसा मोमेंटम रह सकता है बैंक निफ्टी और निफ्टी के अंदर, कैसे हम अप्रोच करेंगे मार्केट को। बैंक निफ्टी का चार्ट ओपन किया है और 15 मिनट का टाइम फ्रेम है जो कि इंट्राडे के लिए बेस्ट रहता है। सिंपल हमारा वही एनालिसिस है दोस्तों, कल वाला वही हमारे जोन है, लेकिन थोड़ा सा एक चेंज हुआ है। चेंज क्या हुआ है, निफ्टी और बैंक निफ्टी ने एक रेंज बना दी है, तो रेंज ब्रेकआउट ब्रेकडाउन पे हम एक थोड़ा सा रिस्क ले सकते हैं छोटे टारगेट के लिए, क्योंकि कल दोस्तों नई एक्सपायरी शुरू हो रही है तो प्रीमियम वैसे भी थोड़े से कम स्पीड से बढ़ने वाले, ऑप्शन चेन में भी इतना कुछ खास मिलेगा नहीं। क्लोजिंग आई है जहां पे कल थी चालीस हजार नौ सौ सत्तर के आस, चालीस हजार छह सौ सत्तर के आसपास, सॉरी। अगर दोस्तों फ्लैट ओपन होती है बैंक निफ्टी, फ्लैट ओपन होने के बाद चालीस हजार आठ सौ को ब्रेक करती है, क्योंकि अगर आप देखोगे तो इंपॉर्टेंट रेसिस्टेंस अब आपको यहीं दिख रहा होगा जहां पे बैंक निफ्टी की क्लोजिंग आई है। बार बार मार्केट ने इसी लेवल को हिट किया, तकरीबन इसी लेवल के आसपास मार्केट वापस घूमी है। एक बार ब्रेक एक बार ब्रेक किया था, लेकिन आज भी तकरीबन इसी लेवल के आसपास मार्केट ने ए, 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 मतलब क्लोजिंग दी है। अब दोस्तों अगर फ्लैट ओपन हुई, थोड़ा सा टाइम पास अगर मार्केट कर देती है सुबह सुबह इस रेंज में ओपन होने के बाद और फिर ब्रेकआउट देती है चालीस हज़ार आठ सौ का, तो इकतालीस हज़ार एक राउंड लेवल है, दो सौ दिन का मूविंग एवरेज भी है इकतालीस हज़ार पचास के आसपास, तो यहाँ तक दो सौ ढाई सौ पॉइंट की हम टारगेट प्लान कर सकते हैं। पचास साठ पॉइंट का स्टॉप लॉस डाल के हम कॉल साइड प्लानिंग कर सकते हैं। पुट साइड दोस्तों कब जाना, देखिए चालीस हज़ार दो सौ के नीचे ही पुट साइड जाने का दोस्तों थोड़ा सा फायदा मुझे लग रहा है, वो भी कहाँ तक, हमारे जोन तक हमको पुट साइड जाने का फायदा लग रहा है जो हमारा जोन है। निफ़्टी ने तो ये जोन आज भी टेस्ट कर दिया, अगर मैं आपको दिखाऊंगा बिल्कुल हमारे जोन से भागी थी, लेकिन बैंक निफ़्टी थोड़ा सा ऊपर से भाग गई गैप डाउन ओपन होने के बाद। तो अगर फ्लैट ओपन हुई बैंक निफ़्टी फ्लैट ओपन होने के बाद अगर चालीस हज़ार दो सौ तीन सौ पचास के नीचे आना शुरू करती है या फिर यहाँ पे आके थोड़ा सा टाइम स्पेंड कर देती है, बात समझ रहे हो, थोड़ा सा नीचे आई फ्लैट ओपन होके और चालीस हज़ार दो सौ, दो सौ पचास, तीन सौ इस रेंज में अगर अपना टाइम स्पेंड थोड़ा सा कर देती है और फिर ब्रेकडाउन देती है तो हमें इमीडिएटली उनतालीस हज़ार आठ सौ के टारगेट देखने को मिल सकते हैं। हम पुट साइड प्लानिंग कर सकते हैं पचास साठ पॉइंट का स्टॉप लॉस डाल के। गैप डाउन गैप अप में दोस्तों क्या करेंगे, सिंपल सा कल वाला एनालिसिस है हमारा। अगर गैप डाउन ओपन होती है हमारे डिमांड एरिया के अंदर, अभी भी ये एक्टिव है क्योंकि ये ब्रेक नहीं हुआ है। गैप डाउन अगर इस डिमांड जोन के अंदर होती है और इस टाइप की कोई कैंडल पॉजिटिव कैंडल बन जाती है पाँच या पंद्रह मिनट के टाइम फ्रेम में, अगर इस टाइप की कोई कैंडल बनती है तो हम वेट करेंगे कब मार्केट इस कैंडल के यानी कि दिन के हाई का ब्रेकआउट दे, तो हम छोटे ही टारगेट के लिए बयालीस हज़ार दो सौ, बयालीस हज़ार तीन सौ के टारगेट के लिए हम कॉल साइड प्लानिंग कर सकते हैं दिन का लो स्टॉप लॉस डाल के। एक चीज़ दोस्तों याद रखना, अगर इसके बीच में मार्केट कहीं ओपन होती है इस जोन के, इस ये एक इंपॉर्टेंट फिर रेसिस्टेंस का काम करेगा चालीस हज़ार दो सौ और उनतालीस हज़ार छः सौ पचास सात सौ ये एक सपोर्ट का काम करेगा। अगर इसके बीच में ओपन होती तो हम वेट करेंगे कब इस जोन के अंदर आए और कोई पॉजिटिव कैंडल बनाए तो हम रिकवरी प्लान करेंगे उस कैंडल का लो स्टॉप लॉस डाल के दो सौ तीन सौ पॉइंट के टारगेट के लिए, या फिर मार्केट थोड़ा सा ऊपर जाए और इस यहीं कहीं जहां पे आज मार्केट ने टाइम स्पेंड किया है इस जोन में आने के बाद कोई नेगेटिव कैंडल बनाए, उस कैंडल का हाई हमारा स्टॉप लॉस रहेगा और उस कैंडल का ब्रेकडाउन आते ही हम पुट साइड प्लानिंग कर सकते हैं हमारे डिमांड एरिया तक पचास साठ पॉइंट का स्टॉप लॉस डाल के दो सौ तीन सौ पॉइंट के टारगेट के लिए। यानी कि अगर बड़ा गैप डाउन ओपन होती है तो हम रिकवरी प्लान करेंगे, इसके बीच में ओपन होती है तो हम वेट करेंगे अप साइड जाके थोड़ा सा रेसिस्टेंस को हिट करें और डाउन साइड जाके थोड़ा सा डिमांड को हिट करें। तो हम इन दोनों सिनेरियो में ट्रेड, हमको स्कैल्पिंग ट्रेड मिल सकता है। हाँ, एक चीज हो सकती है दोस्तों, अगर गैप डाउन ओपन हो गई डायरेक्ट डिमांड एरिया में और ये जोन टेस्ट हो चुका है दो बार तकरीबन, तो अगर ये टूट जाता है नीचे की साइड ब्रेकआउट ब्रेकडाउन देना शुरू कर देती है बैंक निफ़्टी, तो हम वेट करेंगे थोड़ा सा ब्रेकडाउन आया, हल्का सा रिटेस्ट करने के बाद अगर ये दोबारा निकलती है तो फिर हम पचास साठ पॉइंट का स्टॉप लॉस डाल के थोड़े से बड़े टारगेट के लिए पुट साइड प्लान कर सकते हैं, कम से कम तीन सौ चार सौ पॉइंट के टारगेट के लिए, ठीक है। क्योंकि दोस्तों जोन के अंदर मार्केट फंसी, चार्ट ना दोस्तों थोड़ा सा डिस्टर्ब हो गया, यानी कि चार्ट परेशान हो गया है। ऐसी जगह पे मार्केट ने दो दिन से क्लोजिंग दी है कि चार्ट ही परेशान हो गया, क्योंकि अगर आप देखोगे तो चार पांच साल में पिछले इतना बड़ा मुंह आया ही नहीं था जितना बड़ा मुंह कल आया था। और इतने बड़े मुंह आने के बाद दोस्तों अक्सर मार्केट साइडवेज हो जाती है, यानी कि एक इनसाइड कैंडल बना देती है, तो ब्रेकआउट ब्रेकडाउन पे हमको ट्रेड मिल सकता है। अब दोस्तों अगर गैप अप ओपन हो गई बैंक निफ़्टी, हमारे सप्लाई एरिया में गैप अप ओपन होती है तो डाउट ही नहीं है भाई, हम पुट साइड प्लानिंग करेंगे। एक नेगेटिव कैंडल बनी तो हम पुट साइड प्लानिंग कर सकते हैं उस कैंडल का हाई स्टॉप लॉस डाल के कहां तक के टारगेट किए चालीस हजार आठ सौ सात सौ ये टारगेट हमको मिल सकते हैं, पुट साइड प्लानिंग कर सकते हैं। लेकिन कब करना है, जब एक नेगेटिव कैंडल बने और दिन का लो ब्रेक होके हल्का सा रिटेस्ट हो जाए, ठीक है, तब करना है। और अगर दोस्तों इसके बीच में कहीं ओपन हो जाती है, मान लो इकतालीस हजार के आसपास, इकतालीस हजार के ऊपर अगर ओपन होती है तो भी हम वेट करेंगे कब मार्केट थोड़ा सा डाउन साइड आए, इकतालीस हजार या फिर चालीस हजार नौ सौ के लेवल पे यहाँ पे एक सपोर्ट क्रिएट करे और एक पॉजिटिव कैंडल बना के फिर से हम रिकवरी प्लान कर सकते हैं। कहाँ तक के टारगेट के लिए, इकतालीस हजार छह सौ, पाँच सौ ये टारगेट के लिए। और अगर दोस्तों यहाँ बीच में ओपन होके ऊपर जाना शुरू करती है तो ये फ्रेश रेसिस्टेंस है, हालांकि एक बार टेस्टेड है लेकिन यहाँ से भी तो गिरी है ना, तो ये एक फ्रेश रेसिस्टेंस है। यहाँ पे जाने के बाद अगर कोई नेगेटिव कैंडल बनाती है तो हम वापस से पुट साइड प्लानिंग कर सकते हैं। एक बात अलग रहेगी दोस्तों, ऊपर गई या फिर गैप अप ओपन इस जोन में हुई और कोई नेगेटिव कैंडल बनाई ही नहीं, डायरेक्ट जोन को ब्रेकआउट दे देती है, तो हम वेट करेंगे कब ये वापस इसको रिटेस्ट करे छोटे टाइम फ्रेम में, पांच मिनट के टाइम फ्रेम में, तो हम रिकवरी प्लान कर सकते हैं। दिन का लो स्टॉप लॉस डाल के या फिर पचास साठ पॉइंट का स्टॉप लॉस डाल के और बयालीस हज़ार दो सौ, बयालीस हज़ार तीन सौ के टारगेट के लिए। लेकिन ये थोड़ा सा मुश्किल लग रहा है इतना बड़ा गैप अप ओपन होना। मार्केट भाई अजीबो गरीब रिएक्शन कर रही है, कुछ भी संभव है <laughs> मैं आपको बता रहा हूँ। अब मार्केट मुझे लगता है कई दिन तक ऐसे ही रहने वाली, जब तक इस जोन में फंसी रहेगी निफ्टी बैंक निफ्टी बड़ा मुंह नहीं आने वाला दोस्तों, ये बात समझ लेना, मुझे ऐसा लग रहा है, बाकी आप अपना देख लीजिए, मेरी एनालिसिस के अनुसार ऐसा ही लग रहा है। चलिए निफ्टी का देख लेते हैं। उससे पहले दोस्तों मैं TELEGRAM पे दिखा देता हूं आपको जो मैंने स्टडी पोस्ट किया था TELEGRAM की, निफ्टी की ही की थी तकरीबन बिल्कुल यहाँ पे, यहाँ पे हमने ट्रेड लिया था। इस, इस जब ये इसको पाँच मिनट में जब मैंने देखा कि हाँ ब्रेकआउट आ रहा है और दिन का हाई भी ब्रेक हो गया है और हमारे डिमांड एरिया से भागी है मार्केट, ठीक है, तो निफ्टी का हमने सत्रह हज़ार छः सौ का पचास साठ के आसपास लिया था, एक सौ छः का इसका हाई लगा था। ये दोस्तों कोई कॉल टिप्स नहीं है पेपर ट्रेड करने के लिए। और मैंने आपको एक लास्ट में स्क्रीनशॉट दिखाया था, अगर आप देखोगे मुझे कॉल और पुट दोनों में अच्छा खासा प्रॉफिट है, दो दो लोट मैंने शॉर्ट किए थे और मार्केट साइडवेज हुई तो मैंने डीके लिया ये खाली, और मैंने बताया भी साइडवेज मार्केट में यही करना चाहिए भाई और क्या कर सकते हैं। यहाँ पे दोस्तों मैं पीसीआर डेटा अपडेट करता रहता हूँ, कुछ पेपर ट्रेड करने के लिए स्टडी देता रहता हूँ ताकि आपको स्किल डेवलप हो, आप पेपर ट्रेड करो, आपको टारगेट इंटरेस्ट स्टॉप लॉस का पता लगता रहे। प्लस मैं आपको सुबह सुबह मार्केट का व्यू भी दे देता हूँ और भी बहुत कुछ देता हूँ, लेकिन दोस्तों अभी मार्केट खराब है इस वजह से देना थोड़ा सा कम किया हुआ हूँ। मुझे आप TELEGRAM पे ज्वाइन कर सकते हो, सौ परसेंट फ्री चैनल है, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में ओरिजिनल चैनल का लिंक मिलेगा, नहीं तो कमेंट में पिन कर दूंगा। इस लोगों से, इस नाम से बहुत सारे फ्रॉड चैनल मिलेंगे। तो दोस्तों ओरिजिनल चैनल की पहचान है, हर पोस्ट पर आपको पचास हज़ार चालीस हज़ार व्यूज मिलेंगे, यानी कि एक्टिव मेंबर हैं, ठीक है। फ्रॉड चैनल के भले ही हमसे ज़्यादा सब्सक्राइबर हो लेकिन एक्टिव मेंबर उनकी पोस्ट पर व्यूज नहीं मिलेंगे क्योंकि वो फ्रॉड सब्सक्राइबर है, बोट सब्सक्राइबर है। तो ओरिजिनल चैनल को ही आप ज्वाइन करें, फ्रॉड चैनल को ज्वाइन ना करें। हाँ, सीखने के लिए आना भाई, कॉल टिप्स लेने के लिए मत आना। मैं कॉल टिप्स नहीं देता हूँ, वो जो आपको दिख रहा है सब पेपर ट्रेड करने के लिए, वो मेरा पर्सनल व्यू रहता है। मैं बिल्कुल भी कॉल टिप्स नहीं देता हूँ। मेरा ना कोई पेड ग्रुप है, ना मेरा कोई ईयरली मंथली वीकली प्लान है, ना मेरा कोई व्हाट्सअप नंबर है, ना मेरा कोई व्हाट्सअप ग्रुप है, ना मेरा कोई कॉलिंग नंबर है। प्लीज़ रिक्वेस्ट हाथ जोड़कर मेरे नाम से किसी को कॉल टिप्स के लिए पैसे ना दें। बहुत सारे फ्रॉड घूम रहे हैं भाई आजकल मार्केट में, कमेंट में भी व्हाट्सएप के नंबर में, में छोड़ देते हैं, तो उनको उन पे विश्वास ना करें, मैं कहीं पे भी नंबर नहीं छोड़ता हूं, ठीक है। चलिए निफ़्टी का देख लेते हैं दोस्तों, निफ़्टी की क्लोजिंग आई है 17,610 के आसपास, वहीं राउंड लेवल के आसपास हम ट्रेड करने की कोशिश करेंगे। अगर 17,650 के ऊपर निकलना शुरू कर देती है, देखिए सही मोमेंटम कब आएगा दोस्तों, 17,650-60 इसके ऊपर निकलना शुरू किया और 700 और 650 की रेंज में टाइम स्पेंड किया, ठीक है, इस जोन में आके थोड़ा सा टाइम स्पेंड किया और फिर ब्रेकआउट अगर देती है 17,700 का, तो फिर हमको 100 पॉइंट का टारगेट अपसाइड मिल सकता है। 30-40 पॉइंट का स्टॉप लॉस डाल के हम कॉल साइड प्लानिंग कर सकते हैं। एक सिनेरियो दोस्तों ये हो सकता है कि मार्केट ना 200 दिन की मूविंग एवरेज के आसपास ओपन हो, ओपन होने के बाद थोड़ा सा नीचे आए और 17,650 के आसपास सपोर्ट क्रिएट करे और फिर यहाँ पे अगर कोई बुलिश कैंडल बनाती है तो हम रिकवरी प्लान कर सकते हैं उस कैंडल का लो स्टॉप लॉस डाल के। इस टाइप का अगर कोई 3-4 कैंडल का यहाँ पे बेस क्रिएट कर देती है तो फिर हम रिकवरी प्लान कर सकते हैं दोस्तों सौ डेढ़ सौ पॉइंट के टारगेट के लिए उस कैंडल का लो स्टॉप लॉस डाल के कॉल साइड। हाँ, अगर दोस्तों ये बड़ा गैप ओपन हो जाती है 17,800 की रेंज में तो फिर ये एक राउंड लेवल है, यहाँ से सेलिंग प्रेशर आ सकता है। हाँ, गैप अप ओपन होके थोड़ा सा ऊपर जा सकती है, लेकिन 17,900 पे फिर से सेलिंग एरिया है, ठीक है। तो हमको क्या करना है, हमको वेट करना है कब हमारे सेलिंग एरिया में आए और यहाँ पे आने के बाद या तो टाइम स्पेंड, देखिए अगर यहाँ पे आने के बाद टाइम स्पेंड करने लग गई तो मार्केट ब्रेकआउट दे सकती है, लेकिन यहाँ पे जाते ही कोई रेड कलर की इस टाइप की नेगेटिव कैंडल बन जाती है तो उस कैंडल का लो ब्रेक होते ही कैंडल का हाई स्टॉप लॉस डाल के हम पुट साइड प्लानिंग कर सकते हैं 17,600-700 के टारगेट के लिए, ठीक है। अगर इसके आसपास टाइम स्पेंड करती है गैप अप ओपन होके तो हम ब्रेकआउट दे सकती है, फिर हम सत्रह हज़ार नौ सौ दस बीस के ऊपर निकलते ही या फिर 17,950 के ऊपर निकलते ही हम कॉल साइड प्लानिंग कर सकते हैं। कहाँ तक, सत्रह हज़ार, सॉरी, अठारह हज़ार पचास, अठारह हज़ार बीस तीस के टारगेट के लिए। अगर दोस्तों गैप डाउन ओपन हो जाती है डायरेक्टली हमारे डिमांड एरिया में, तो देखिए आज भी अगर आप देखोगे तो बिल्कुल यहीं से भागी है, तो टेस्टेड थोड़ा सा हो गया, मुझे कमजोर हो जाता है, मुझे ऐसा लगता है मार्केट बार बार जब ये बाइंग और सेलिंग एरिया टेस्ट हो जाते हैं तो थोड़े कमजोर हो जाते हैं। ये दोस्तों पेंडिंग ऑर्डर का देखिए खेल रहता है, एफ I D H की स्ट्रेटजी है, यहाँ पे मैं नहीं सिखा सकता क्योंकि उसका बहुत बड़ा सेटअप है और स्टेप टू स्टेप चलना पड़ता है, पहले बेसिक सीखना पड़ता है और वही सब मैं कोर्स में सिखाता हूँ। वो केवल निफ़्टी बैंक निफ़्टी नहीं बल्कि हर स्टॉक पे भी लागू होता है। तो आप अगर कोर्स करने के इच्छुक हो तो अभी कोई बैच तो नहीं है, मार्च मिड में शुरू होगा और केवल एक ही इनबॉक्स है दोस्तों, आपको TELEGRAM पे सर्च करना है N I double T U M O R, ये मेरा ओरिजिनल इनबॉक्स है, इसके अलावा मेरा कोई ओरिजिनल इनबॉक्स नहीं है। बहुत सारे लोगों की दोस्तों क्वेरी आती रहती है, इसलिए बता रहा हूँ मैं कोई प्रमोशन या एडवर्टाइजमेंट नहीं कर रहा हूँ, जिसकी मर्जी आए, वरना पैसे कमाओ भाई यहाँ से एनालिसिस से और फिर आप आ सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। सबके लिए वैसे भी कोर्स नहीं है, फुल टाइम ट्रेडर के लिए ये कोर्स है जो कुछ एक्स्ट्रा जानना चाहता है, थोड़ा सा टाइम देना चाहता है मार्केट को। कुछ फ्रॉड लोग दोस्तों इसके इसमें कहीं N double I T U लगा देते हैं, कुछ एक लगा देते हैं, मेरे नाम से वो लोग फ्रॉड चैनल चला रहे हैं, उनको ज्वाइन ना करें। ओरिजिनल जो इनबॉक्स है दोस्तों वो केवल ये है जो आपके सामने दिख रहा है। यहाँ पे आप कोर्स के रिगार्डिंग जानकारी पा सकते हो। बहुत सारे लोग कमेंट करते हैं कैसे करें कैसे करें कोर्स, तो आप TELEGRAM पे जाओगे तो आपको डिटेल मिल जाएगी, मैसेज भी मैंने पिन किया हुआ है।
चलिए, हाँ एक चीज़ दोस्तों मैं आपको बता देता हूँ, कोर्स में छोड़िए भाई, आप ज़्यादा बात करेंगे तो फिर बोलेंगे कि तू तो प्रमोशन करने लग गया, तू तो ये करने लग गया। भाई बहुत मेहनत लगी है कोर्स डिज़ाइन करने में, थोड़े से पैसे मेरा भी गुजर बसर चलता रहता है, मैं किसी के साथ ज़बरदस्ती नहीं करता हूँ। चलिए, अगर दोस्तों गैप डाउन ओपन होती है इस डिमांड एरिया में तो पॉजिटिव कैंडल बनते ही हम रिकवरी प्लान कर सकते हैं। एक मान लो पहली नौ तीस वाली हम स्ट्रेटजी अप्लाई करेंगे, एक बुलिश कैंडल बनी पंद्रह मिनट की और उस कैंडल का अगर हाई ब्रेक हो रहा है, अगर डायरेक्टली ब्रेकआउट हो दे उस हाई का तो हम वेट करेंगे रिटेस्ट करने का। अगर यहाँ पे टाइम स्पेंड करती है फिर ब्रेकआउट देती है दिन के हाई का, जैसे आज दिया था। आज दोस्तों भले ही आपको ये छोटा सा दिख रहा हो लेकिन इसमें हम इसने हमारा फंड डबल कर दिया, ये तकरीबन 80-90 पॉइंट का हाई था। तो निफ्टी में चलता है, हम कॉल साइड प्लानिंग कर सकते हैं दिन का लो स्टॉप लॉस डाल के। हाँ, अगर दोस्तों गैप डाउन ओपन होके हमारा जोन ब्रेक कर देती है, जो कि सत्रह हज़ार चार सौ बीस तीस का लेवल है, ये अगर ब्रेक डाउन हो जाता है तो हम वेट करेंगे हल्का सा रिटेस्ट हो, फिर तीस चालीस पॉइंट का हमारा स्टॉप लॉस रहेगा और थोड़ा सा टारगेट हमारा बड़ा हो जाएगा, सत्रह हज़ार दो सौ पचास तीन सौ तक का हमारा टारगेट हो जाएगा। हम पुट साइड प्लानिंग कर सकते हैं। अगर दोस्तों इसके इस जोन के और इसके बीच में कहीं ओपन होती है तो हम वेट करेंगे कब इस साइड में आए और हम रिकवरी प्लान करेंगे यहाँ पे बुलिश कैंडल बनते ही, या फिर थोड़ा सा ऊपर जाए। ऊपर तो नहीं जाएगी क्योंकि इंपॉर्टेंट रेसिस्टेंस फिर यही है, ऊपर जाएगी तो फिर डायरेक्टली इसको ब्रेकआउट ही देगी, तो हम इस ब्रेकआउट पे ही ट्रेड करेंगे क्योंकि इसके बाद फिर कोई रेसिस्टेंस नहीं। मार्केट ने जो ये टाइम स्पेंड किया है ना दोस्तों, इसके ब्रेकआउट ब्रेकडाउन पे अगर हम ट्रेड करेंगे तो हमको एक स्कैल्पिंग ट्रेड मिल सकती है। ऑप्शन चेन दोस्तों दिखा देते हैं। हाँ, एक चीज़ और बता देता हूँ दोस्तों, मुझे रिक्वेस्ट आ रही थी कुछ लोगों की, भाई बहुत सारे लोग बोले आप बीच बीच में क्या बताने लग जाते हो, लेकिन दोस्तों कुछ लोग ना कमेंट जो करते हैं उन लोगों को ना लूट लेते हैं कोर्स के नाम पे, पेड ग्रुप के नाम पे, मेरे मेरा नाम लेके, मेरा फोटो लगा के, तो इसलिए बता रहा हूँ दोस्तों मेरा कोई पेड ग्रुप नहीं है। कुछ लोग ना जो स्टूडेंट ग्रुप है उसको पेड ग्रुप समझ के बैठे हैं। वो क्या है दोस्तों, स्टूडेंट के लिए जो कोर्स करने आते हैं ना उनको उसमें तुरंत ऐड कर देता हूँ रजिस्ट्रेशन होते ही, और प्रैक्टिस ग्रुप है उसमें भी ऐड कर देता हूँ, ताकि जब कोर्स तो अपने निर्धारित समय पर शुरू होता है, कोर्स तो भाई अपने मार्च मिड में शुरू होगा, अभी तो बैच चल रहा है, तो तब तक आप उस ग्रुप में ऐड रहोगे तो आपको सीखने को बहुत कुछ मिलता रहेगा, सीनियर जूनियर स्टूडेंट से आप बात कर सकते हो। तो प्लीज़ उसको कोई पेड ग्रुप ना माने, मैं किसी से पैसे नहीं लेता हूँ कॉल टिप्स देने के, ना ही मैं कोई कॉल टिप्स देता हूँ, ठीक है। चलिए निफ्टी का देख ले भाई, बार बार मैसेज मत करना दोस्तों मुझे उस ग्रुप में ऐड होना, मेरा कोई ग्रुप नहीं है, ठीक है। नौ फरवरी का एक्सपायरी है और मैं आपको बता देता हूँ सत्रह हज़ार छः सौ पे देखिए दोस्तों, बराबर कांटे की टक्कर है, कहीं भी जा सकते हैं सत्रह हज़ार छः सौ से। अगर सत्रह हज़ार छः सौ के नीचे निकलना शुरू होती है तो फिर पाँच सौ तक जा सकती है, क्योंकि ये लोग ट्रैप हो जाएंगे। पाँच सौ पे अगर कोई पॉजिटिव कैंडल बना देती है तो फिर रिकवरी हम प्लान कर सकते हैं, और अगर पाँच सौ के भी नीचे निकल गई तो फिर सीधा चार सौ तीन सौ ये लेवल हमको देखने को मिल सकते हैं। इंपॉर्टेंट रेसिस्टेंस कौन सा है, सत्रह हज़ार आठ सौ का है, और पूरा अट्ठारह हज़ार का। मेन रेसिस्टेंस यही है। अगर सत्रह हज़ार सात सौ ब्रेक करती है तो आठ सौ तक जा सकती है। राउंड लेवल पे हम ट्रेड करेंगे, आठ सौ ब्रेक हुआ तो नौ सौ तक जा सकती है। और इन राउंड लेवलों पे अगर कोई नेगेटिव कैंडल बन जाती है, गैप ओपन होकर या फिर इन तक जाके, तो फिर मार्केट वापस सौ पॉइंट नीचे भी आ सकती है एज पर ऑप्शन एनालिसिस, जो कि खास नहीं है आज, क्योंकि अभी कॉन्ट्रैक्ट बने नहीं है। बात समझ रहे हो, नई एक्सपायरी शुरू हुई ना इस वजह से। बैंक निफ्टी का भी दोस्तों same to same, bank Nifty में तो दो ही राउंड लेवल है भाई, चालीस हज़ार पाँच सौ का लेवल है एक तो, और फिर सीधा इकतालीस हज़ार का लेवल है। इंपॉर्टेंट सपोर्ट रेसिस्टेंस यही है, यहाँ पे कोई पॉजिटिव कैंडल बनी तो वापस रिकवरी आ सकती है, यहाँ पे कोई नेगेटिव कैंडल बनी तो वापस डाउन साइड जा सकती है। इसके अलावा बैंक निफ्टी के ऑप्शन चेन में कुछ खास है नहीं। वैसे भी दोस्तों हो सकता है मैं कल ट्रेड ना करूँ, वन साइड वे ना मिले मुझे भी कल, क्योंकि बड़े जोन में मार्केट फंसी हुई है, जब तक इस जोन से नहीं निकलेगी और ये अडानी वाली जो न्यूज़ है ये ठीक नहीं हो जाती तब तक मुझे नहीं लगता कि अच्छा खासा मोमेंटम आएगा। तो दोस्तों आज का वीडियो यहीं तक था। कैसा लगा आपको वीडियो मुझे लाइक और कमेंट करके जरूर बताएं, और आप एक प्यारा सा कमेंट जरूर करना दोस्तों, आप सीख रहे हो कि नहीं सीख रहे हो, क्योंकि मेरा मोटिव आपको सिखाने का रहता है। बाकी लोगों की तरह मैं आप अगर देखोगे तो वीडियो थोड़ी सी लंबी बढ़े भले ही हो, लेकिन मैं ये नहीं बताता हूँ कि ये ट्रेंड लाइन लगा दी, यहाँ से ऊपर जाएगी तो बाय करेंगे, लुकिंग गुड फलाना ढीमका ये वो। देखिए बाय अबोव का जो चक्कर, चलो इसके बारे में मैं आपको ना इन डिटेल वीडियो बनाऊंगा। कुछ लोग ना बाय अबोव बाय अबोव के बारे में मुझसे पूछते हैं। देखिए दोस्तों बाय अबोव केवल रेसिस्टेंस और सपोर्ट के ऊपर ही काम करता है, कहीं पे भी बाय अबोव काम नहीं करेगा। बात समझ रहे हो? बाय अबोव हमेशा काम नहीं करता, केवल सपोर्ट और रेसिस्टेंस पे बाय बिलो और बाय अबोव इसके आसपास काम करता है, हमेशा काम नहीं करता। तो इन चक्करों में ना पड़े। मैं वीडियो में इन डिटेल में बताता हूं कि बीच में ओपन हुई तो क्या करेंगे, गैप डाउन ओपन हुई तो क्या करेंगे, फ्लैट ओपन हुई तो क्या करेंगे, गैप अप ओपन हुई तो क्या करेंगे। क्योंकि दोस्तों ऑलमोस्ट मार्केट सौ में से अस्सी बार गैप अप या गैप डाउन ही ओपन होती है, तो इसलिए थोड़ी सी वीडियो लंबी हो जाती है। लेकिन मेरा मोटिव आपको सिखाने का रहता है, ना कि आपकी मतलब आपको टिप्स देने का। और आशा करता हूँ आप प्रैक्टिस करोगे तो सीख भी जाओगे। तो दोस्तों कमेंट करके जरूर बताना अगर आपको वीडियो अच्छी लगती है तो, वीडियो को शेयर करोगे तो किसी जरूरतमंद व्यक्ति तक ये वीडियो पहुंच जाएगी। अगर आप इस चैनल पर नए आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में घंटी के निशान को जरूर दबाना ताकि हर वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक आसानी से पहुंचता रहे। अपना कीमती समय निकाल के वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। भगवान करे आपका दिन शुभ रहे। मिलते हैं कल एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय। जय माता दी, जय हिंद।